नमस्कार, आप देख रहे हैं Equality News और मैं हूं काजल आपके साथ। चलिए नजर डालते हैं आज की प्राइम टाइम खबरों में इस वक्त की बड़ी खबरों पर। यूपी विधानसभा चुनाव 2022 में जीते विधायकों का शपथ ग्रहण समारोह आज हो रहा है। इस मौके पर चुनाव के बाद विधानसभा में पहली बार सीएम योगी आदित्यनाथ और अखिलेश यादव आमने सामने हुए। राजनीति अपनी जगह है, लेकिन जब दो नेता एक दूसरे से मिलते हैं तो कैसी गर्मजोशी दिखाते हैं, इसका एक नजारा हमें आज उत्तर प्रदेश की विधानसभा में देखने को मिला।
सीएम योगी ने सबसे पहले शपथ ली। वह जैसे ही अखिलेश यादव के सामने पहुंचे, अखिलेश यादव ने उठकर उनका अभिवादन किया। इसके बाद दोनों नेताओं ने मुस्कुराते हुए हाथ मिलाया। इसी दौरान सीएम योगी ने अखिलेश यादव के कंधे पर हाथ भी रखा। परंपरा के मुताबिक नेता विरोधी दल अखिलेश यादव को दूसरे नंबर पर शपथ ग्रहण के लिए बुलाया गया। अखिलेश यादव अपनी जगह से उठकर आसन की ओर जाते समय जैसे ही सीएम योगी के सामने पहुंचे, दोनों नेताओं ने एक बार फिर एक दूसरे को प्रणाम किया। इस मौके पर क्षण भर के लिए अखिलेश यादव रुके। सीएम योगी भी अपने स्थान पर खड़े हुए। दोनों नेताओं ने फिर एक बार एक दूसरे को प्रणाम किया। इसके साथ ही अखिलेश यादव आसन की ओर बढ़ गए। 18वीं विधानसभा के नवनिर्वाचित विधायकों को राज्यपाल द्वारा नवनियुक्त प्रोटेम स्पीकर रमापति शास्त्री ने शपथ ग्रहण कराई। इसके साथ ही सबसे पहले सीएम योगी ने शपथ ली, जिसके बाद विरोधी दल के नेता के रूप में अखिलेश यादव ने शपथ ली। इसके बाद एक एक कर मंत्रियों और नवनिर्वाचित विधायकों का शपथ ग्रहण हुआ।
पश्चिम बंगाल विधानसभा के बजट सत्र का आखिरी दिन हंगामेदार रहा। बीजेपी और टीएमएस के विधायकों में जमकर हाथापाई हुई और कपड़े भी फाड़े गए। बीजेपी ने आरोप लगाया कि जब उसने बीरभूम मामले पर चर्चा की मांग की तो टीएमएस के विधायकों ने आपा खो दिया और हाथापाई की। इस दौरान बीजेपी विधायक मनोज तिग्गा के साथ मारपीट की गई। इसके बाद बीजेपी के विधायकों ने सदन से वॉकआउट कर दिया।
बताया जा रहा है कि इस हाथापाई में टीएमसी के विधायक आसित मजूमदार को कथित तौर पर नाक पर चोट आई है। उन्हें एसएसकेएम में ले जाया गया है। इसके साथ ही इस घटना के बाद पांच बीजेपी विधायकों को सस्पेंड कर दिया गया है, जिसमें शुभेंदु अधिकारी, मनोज तिग्गा, शंकर घोष, दीपक बर्मन और नरहरी महतो शामिल है। विधायकों ने विधानसभा के बाहर भी विरोध प्रदर्शन किया। उन्होंने दावा किया कि उनके साथ भी मारपीट की गई है और वेल में प्रदर्शन के दौरान सिक्योरिटी गार्ड्स ने उन्हें धक्का भी दिया है। बीजेपी ने सदन में बीरभूम हिंसा मामले में बहस की मांग की और फिर विरोध करना शुरू कर दिया। इसके बाद सदन में स्थिति बिगड़ गई और दोनों पक्षों के बीच हाथापाई शुरू हो गई।
बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को पटना जिले के बख्तियारपुर में मूर्ति पर माल्यार्पण के दौरान युवक ने थप्पड़ जड़ दिया। सीएम नीतीश कुमार एक हॉस्पिटल में प्रतिमा पर पुष्प अर्पित कर रहे थे। उस वक्त एक युवक आया और तेजी से ऊपर चढ़कर सीएम को थप्पड़ जड़ दिया। तत्काल ही पुलिस ने युवक को गिरफ्तार कर लिया है।
संबंधित युवक को बख्तियारपुर थाना ले जाया गया है। नीतीश कुमार के साथ ये पहला मौका नहीं है जब उन पर हमला हुआ है। इससे पहले नीतीश कुमार पर कभी चप्पल तो कभी पत्थर फेंके जा चुके हैं। इसके साथ ही बिहार विधानसभा चुनाव के प्रचार के दौरान बिहार मुख्यमंत्री नीतीश कुमार मधुबनी के हरलाखी विधानसभा क्षेत्र में जनसभा को संबोधित कर रहे थे। इस दौरान नीतीश को लोगों के विरोध का सामना करना पड़ा था। नीतीश कुमार जब भाषण दे रहे थे तभी कुछ लोगों ने उनके ऊपर प्याज और कंकड़ पत्थर फेंके थे। इतना ही नहीं, इस दौरान पत्थर फेंकने वाले नारेबाजी करते हुए कह रहे थे कि बिहार में शराब खुलेआम बिक रही है और तस्करी हो रही है, लेकिन आप कुछ नहीं कर पा रहे हैं। इस व्यक्ति को नीतीश कुमार के सिक्योरिटी गार्ड ने रोकने की भी कोशिश की, लेकिन नीतीश कुमार ने कहा कि फेंकने दो, जितना फेंकना है फेंकने दो।
चंडीगढ़ में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के केंद्रीय सिविल सेवाओं के लागू करने के फैसले पर विवाद खड़ा हो गया है। पंजाब की भगवंत मान सरकार ने अमित शाह के इस फैसले का विरोध किया है। भगवंत मान ने अमित शाह के इस फैसले को पंजाब रजिस्ट्रेशन एक्ट 1966 के खिलाफ बताया है।
पंजाब के सीएम भगवंत मान ने दावा किया कि उनकी सरकार चंडीगढ़ पर पंजाब के दावे को लेकर लड़ाई लड़ती रहेगी। भगवंत मान ने अमित शाह के फैसले का कड़ा विरोध जताया है। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार दूसरे राज्यों के कर्मचारी और अधिकारियों को चंडीगढ़ प्रशासन पर थोप रही है। केंद्र सरकार का यह कदम पंजाब रजिस्ट्रेशन एक्ट के खिलाफ है। पंजाब चंडीगढ़ पर अपने हक के लिए लड़ाई हमेशा जारी रखेगा।
दिल्ली विश्वविद्यालय परिसर में फिर एक बार ओपन बुक एग्जामिनेशन को लेकर चर्चाओं का बाजार गर्म हो रहा है, जिसमें छात्रों का प्रदर्शन आम जनमानस का ध्यान अपनी ओर आकर्षित कर रहा है। दरअसल छात्रों का कहना है कि जब हमारी क्लासेस ऑनलाइन हुई है तो परीक्षा ऑफलाइन क्यों ली जा रही है, वहीं ऑफलाइन परीक्षा क्यों नहीं ली जानी चाहिए। इसके लिए छात्रों द्वारा कई कारण भी दायर किए गए।
दिल्ली विश्वविद्यालय का प्रशासन ओपन बुक एग्जामिनेशन को हटाकर ऑफलाइन एग्जाम कंडक्ट करने जा रहा है और प्रशासन का ये कदम छात्रों के खिलाफ है, ऐसा छात्रों का कहना है। 60 से 70 प्रतिशत बच्चे दिल्ली विश्वविद्यालय में बाहर से दूसरे राज्यों से आकर पढ़ते हैं। कोविड के दौरान छात्र अपने होम टाउन रहे और कॉलेज को खुले अभी एक महीना भी नहीं हुआ है, जिससे आधे से ज्यादा छात्र अभी दिल्ली पहुंच तक नहीं पाए हैं। वहीं दूसरी तरफ हमारी क्लासेस जब ऑनलाइन हुई तो फिर एग्जाम ऑफलाइन क्यों लिया जा रहा है। इसके साथ ही हमारा सिलेबस कंप्लीट नहीं हुआ है और ऑफलाइन परीक्षा का बोझ हम पर डाल दिया जा रहा है। ऑफलाइन मोड में एग्जाम देने के लिए मानसिक रूप से हम बिल्कुल तैयार नहीं है।
इसी संबंधित मुद्दे को लेकर पूरे छात्रों ने नॉर्थ कैंपस आर्ट फैकल्टी के बाहर जमकर हल्ला बोल किया और वाइस चांसलर के खिलाफ नारेबाजी की और बैरिकेड तोड़कर अंदर जाने की कोशिश भी की।
देखिए, ऑफलाइन एग्जाम से हमारी कोई दुश्मनी नहीं है। अभी यूनिवर्सिटी दो साल के बाद खुली है, कोरोना काल के बाद यूनिवर्सिटी खुली है और बच्चों के पास बिल्कुल टाइम नहीं दिया गया, एक महीना बचा है। आप लोग एग्जाम 70 परसेंट सिलेबस ऑनलाइन हो चुका है, इस बेस पे आप किस तरीके से ऑफलाइन एग्जाम ले लेंगे? दिल्ली यूनिवर्सिटी में सत्तर परसेंट से ज़्यादा बच्चा बाहर का है, कोई केरला का है, कोई तमिलनाडु, कोई पंजाब। अरे दिल्ली में आने में उन्हें टाइम लगेगा, पीजी देखने में समय लगेगा। आधी दोस्त है मेरी, वो कह रहे हैं हमारे पापा की कंडीशन ठीक नहीं है, हम दिल्ली में पीजी कैसे ले रहे? थोड़ा सब चीज़ें बंदों को देख के आनी पड़ती है, हर हर घर की अपनी कंडीशन है कि वो पीजी एकदम अफोर्ड कर सकता है नहीं। जो आ गए हैं उन्हें नहीं मिल पा रहे ढंग से, उनमें बच्चे नहीं हो रहे। पीजी वाले कह रहे हैं कि भाई तुम यहाँ खाली करो। अभी तो सेट होने में ही टाइम लग जाएगा, बुक्स कॉपीज देखनी है, तो कॉलेज में टीचर्स कभी आते हैं कभी नहीं आ रहे, सिलेबस आधा से ज़्यादा ऑनलाइन चुका है। अब आप कह रहे हो कि एक महीना बचा ऑफलाइन एग्जाम लेंगे, कैसे लेंगे ऑफलाइन एग्जाम? आधे बच्चों की तो अभी तक वो भी नहीं हुई है, क्या कहते हैं, इंटरनल्स भी, भी शुरू नहीं हुए हैं, आधों के इंटरनल ऑनलाइन चल रहे हैं, आधों के इंटरनल ऑफलाइन चल रहे हैं, कोई सिस्टम नहीं बनाया यूनिवर्सिटी ने। तो इसी बात पे हमारी मांग यही है इस सेमेस्टर।
दिल्ली से शिवानी स्वरूप की रिपोर्ट, Equality News के लिए।
प्राइम टाइम खबरों में आज के लिए इतना ही, फिर होगी आपसे मुलाकात। तब तक के लिए आप देखते रहिए Equality News। खबरों की और भी जानकारी के लिए आज ही हमारे फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो करना ना भूलें, साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें।